तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो आज की वीडियो में हम अपना राइट अगेंस्ट को श्योरिटी करने जा रहे हैं, जिसने राइट अगेंस्ट प्रिंसिपल डेटर क्या क्या होते हैं। सबसे पहला होता है सब्रोगेशन और दूसरा होता है implied promise to indemnify surety, जो कि सेक्शन 145 के अंदर है और सब्रोगेशन 140 के अंदर है। ठीक है, तो आपने अगर वो वीडियो डिटेल्ड में नहीं देखी है तो आप जाके देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका मैं लिंक दे दूँगा। तो आज की वीडियो में हम क्या करने जा रहे हैं, राइट अगेंस्ट को श्योरिटी, कि को श्योरिटी के अगेंस्ट श्योरिटी के पास क्या-क्या राइट हो सकते हैं। तो सबसे पहला जो श्योरिटी के पास राइट आता है वो क्या आता है, cosureties liable to contribute equally. क्या आता है, श्योरिटी के पास राइट आता है कि को श्योरिटी अगर ज्वाइन हुआ है तो उस वो भी लायबल रहेगा कंट्रीब्यूट इक्वली। ठीक है, अगर कॉन्ट्रैक्ट उनके बीच में अगर हो चुका है कि कैसा है, इक्वली कंट्रीब्यूट करना है, तो इक्वली लायबल रहेगा कोश्योरिटी। ये राइट्स है अगेंस्ट श्योरिटी के पास। और दूसरा पॉइंट क्या आता है, अगर जब कोश्योरिटी बाउंड हो डिफरेंट सम के लिए, liability of cosureties bound in different sums, जो कि सेक्शन 147 के अंदर हमें पढ़ना है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट 1872 के अंदर। और कोश्योरिटी जब इक्वल लायबल होगा वो कौन सा सेक्शन है, सेक्शन 146। जरूरी नहीं है कि आपको सेक्शन याद होने चाहिए, लेकिन आप जब सेक्शन याद कर लेते हैं तो जो चेकर होगा उस पर एक बढ़िया प्रभाव पड़ता है कि वो बढ़िया बढ़िया मार्क्स दे आपको। ठीक है, तो जरूरी नहीं है लिखने का, कोई मार्क्स कटेगा भी नहीं अगर आप नहीं लिखते, लेकिन आप CA INTER लेवल पे हो तो आपको सेक्शन लिखने की रिक्वायरमेंट है कि इस बंदे ने इतनी मेहनत कर रखी है लो के ऊपर। ठीक है, तो मैं साथ के साथ आपको सेक्शन भी याद करवाता जाऊँगा और पॉइंट भी याद करवाता जाऊँगा। तो राइट अगेंस्ट कोश्योरिटी के अगेंस्ट क्या क्या राइट मिल सकते हैं अब हमें। सबसे पहला पॉइंट है कि लायबल हो सकता है, वो इक्वली लायबल हो सकता है, या तो वो डिफरेंट सम के लिए क्या है, बाउंड है, तो वो उसके लिए लायबल रहेगा। लेकिन इसके अंदर थोड़ा ज्यादा कॉन्सेप्ट है इसके अंदर, तो मैं आपको वो एक्सप्लेन करूँगा अच्छी तरह, आपको कुछ दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहला हम क्या करेंगे, cosurety liable to contribute equally. जब वो लायबल है किसके लिए, इक्वली के लिए, तो यहाँ पे क्या है, equality of burden is the basis of cosurety ship. ठीक है, कोश्योरिटी इक्वली बर्डन शिफ्ट करेगा। In case contrary agreed both have to pay equally to the whole debt और part left by principal debtor. मतलब यहाँ पे इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट कर रखा हो, एग्रीड कॉन्ट्रैक्ट हो यहाँ पे पहली कि दोनों क्या इक्वली क्या करेंगे, इक्वली होल डेट को क्या करेंगे, सेटलमेंट करेंगे अगर जब प्रिंसिपल डेटर डिफॉल्ट हो जाता है तो। अब इसका हम यहाँ पे केस ले लेते हैं एक।
यहाँ पे आज की वीडियो में हम क्या करने जा रहे हैं, हम हम करने जा रहे हैं right right of surety against co surety. Co surety के अगेंस्ट क्या क्या हमारे श्योरिटी के पास राइट होते हैं। तो कौन कौन से राइट होते हैं? दो राइट होते हैं, या तो co surety, co surety liable to contribute, to contribute equally, क्या करे, इक्वली कंट्रीब्यूट करे, या तो co surety liable to different, to different sum, different sum के लिए। तो ये सेक्शन हमारा किसमें आता है, ये सेक्शन 146 के अंदर आता है, और ये सेक्शन आता है हमारा किसके अंदर, सेक्शन 147 के अंदर कवर्ड है। ठीक है, तो अब हम देखने वाले हैं co surety liable to contribute equally. ठीक है, इस केस में मान लेते हैं हम क्या, इस केस में, इस केस में हम मान लेते हैं कि एक ए है और एक बी है, ठीक है, एक सी है और एक डी है, ठीक है, एक ए है, एक बी है, एक सी है और एक डी है। ठीक है, यहाँ पे हमारा कौन क्या क्या है आपको पता ही होगा। बी हमारा यहाँ पे क्या है, क्रेडिटर है, और ए हमारा यहाँ पे प्रिंसिपल डेटर है, सी हमारा यहाँ पे श्योरिटी है और डी हमारा को श्योरिटी है। ठीक है, अब इन दोनों के बीच में क्या हो रखा है, कॉन्ट्रैक्ट हो रखा है। यहाँ पे प्रिंसिपल डेटर जो कि क्रेडिटर से कितने रुपए ले रखे उसने, मान लेते हैं ट्वेंटी थाउजेंड रुपए किसने ले रखे हैं, ए ने, जो कि क्या है प्रिंसिपल डेटर है, किससे ले रखे हैं, बी से, जो कि क्या है क्रेडिटर है। सी ने और डी ने क्या दे रखी है, सी ने और डी ने क्या दे रखी है, गारंटी दे रखी है। किसकी, सी ने और डी ने गारंटी दे रखी है प्रिंसिपल डेटर की, किसको, क्रेडिटर को, कि अगर ए डिफॉल्ट करता है तो सी और डी परफॉर्म करेंगे बी को। लेकिन कैसे परफॉर्म करेंगे ये, इन्होंने पहली कॉन्ट्रैक्ट कर रखा था सी और डी ने कि अगर प्रिंसिपल डेटर क्या हो जाता है, इन दोनों ने आपस में क्या कर रखा है, कॉन्ट्रैक्ट कर रखा है कि कॉन्ट्रैक्ट कर रखा है कि सी और डी परफॉर्म करेंगे किसको? बी को। अगर ए क्या हो जाता है? ए हो जाता है डिफॉल्ट तब। तो उस केस में, उस केस में सी और डी के बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, अगर वो इक्वली हुआ हो तो इक्वल लायबल रहेंगे। यानी सी कितने के लिए लायबल रहेगा यहाँ पे? टेन थाउजेंड अमाउंट के लिए लायबल रहेगा और डी भी टेन थाउजेंड के लिए लायबल रहेगा बी को देने के लिए। कब? जब हमारा ये ये क्या कर जाता है? डिफॉल्ट कर जाता है, तब हमारा सी और डी दोनों लायबल रहेंगे इक्वली अमाउंट के लिए बी को परफॉर्म करने के लिए। तो टेन थाउजेंड रुपीज कौन देगा? सी देगा और डी कितने देगा? टेन थाउजेंड रुपीज देगा। ये श्योरिटी भी राइट है कि कि सारा डेट सी नहीं चुकाएगा, श्योरिटी नहीं चुकाएगा। अगर को श्योरिटी है उस केस में दोनों इक्वली क्या करेंगे? परफॉर्म करेंगे, अगर कॉन्ट्रैक्ट इक्वली का हुआ हो तो। ठीक है, अब इसी के साथ हम दूसरा भी एग्जांपल देख लेते हैं, फिर हम इसको रीड आउट करेंगे और फिर आपको समझ में आ जाएगा क्लियरली। अब मान लो यहाँ पे को श्योरिटी लायबल है टू डिफरेंट सम के लिए, डिफरेंट सम के लिए क्या है? लायबल है। यहाँ पे भी मान लो सेम, जैसे कि यहाँ पे ए है, बी है, सी है, डी है और ई है, सी है, डी है और ई है, यहाँ पे ए है और यहाँ पे बी है। अब यहाँ पे जो ये बी है ये क्रेडिटर है और ए हमारा प्रिंसिपल डेटर है और ये श्योरिटी है और ये दोनों क्या है हमारे को श्योरिटी है। क्या है? को श्योरिटी है। कौन? डी और ई। ठीक है, ए ने बी से कितने रुपए लिए? थर्टी थाउजेंड रुपीज लिए। ठीक है, अगर ए डिफॉल्ट हो जाता है तो कौन पे करेगा? श्योरिटी पे करेगा। अगर को श्योरिटी है तो को श्योरिटी भी क्या करेगा? यहाँ पे पे करेगा। ठीक है, लेकिन यहाँ पे तो इक्वली, इक्वली अमाउंट के लिए इन तीनों ने आपस में क्या कर रखा था? इन दोनों ने आपस में कॉन्ट्रैक्ट कर रखा था इक्वली अमाउंट के लिए। अगर ए डिफॉल्ट हो जाता है तो हम दोनों आधे आधे क्या करेंगे? परफॉर्म करेंगे ए के डिफॉल्ट या जो डेट है उसको। लेकिन यहाँ पे इन्होंने डिफरेंट सम के लिए, यहाँ पे डी ने क्या कहा, यहाँ ने डी ने कॉन्ट्रैक्ट जब हो रहा था इन तीनों के बीच में, इन तीनों के बीच में जब कॉन्ट्रैक्ट हो रहा था तो डी ने क्या बोला कि अगर ए डिफॉल्ट करता है तो मैं पांच हजार रुपए के लिए लायबल रहूंगा। ठीक है, और ई क्या बोलता है कि मैं अगर ए डिफॉल्ट हो जाता है तो मैं कितने के अमाउंट के लिए वो रहूंगा, ट्वेल्व थाउजेंड अमाउंट के लिए क्या रहूंगा, ट्वेल्व थाउज़ेंड अमाउंट के लिए मैं लायबल रहूँगा, बस इससे ज़्यादा लायबल नहीं रहूँगा, ठीक है। और बाकी श्योरिटी तो हमारा गारंटी दी होती है एक ही, तो ये तो परफॉर्म करेगा ही करेगा। इन्होंने अपनी मतलब सम को क्या कर दिया, डिफाइन कर दिया कि इतने सम के लिए लायबल रहेंगे, इतने सम के लिए लायबल रहेंगे, बाकी सम के लिए लायबल नहीं रहेंगे, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में अगर आप ये मान लें, इन्होंने क्या दे रखी थी, बी को गारंटी दे रखी थी, मान लो जो तीस हजार है वो पहले सबसे पहले हमें क्या करना है, इक्वली बांटना है इनके में। तो सी डी ई दोनों तीनों किस कितने कितने के लिए लायबल रहेंगे, दस हजार के लिए लायबल रहेंगे इक्वली केस में। इक्वल केस में ये दस दस हजार के लिए लायबल रहते हैं, लेकिन यहाँ पे भी हम सबसे पहले इक्वल अमाउंट में क्या करेंगे, बांटेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे कि अच्छा डी तो पाँच हजार के लिए लायबल हो तो पाँच हजार तुम दोगे, बाकी के पाँच हजार, बाकी के फाइव थाउजेंड कौन देगा, बाकी के फाइव थाउजेंड इन दोनों में क्या हो जाएँगे, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएँगे, ठीक है। लेकिन जो ई है उसको दस हजार देने हैं, दस हजार देने हैं, लेकिन यहाँ पे क्या आ रहा है, बारह हजार आ रहा है, ठीक है। कितना अमाउंट आ रहा है यहाँ पे, ट्वेल्व थाउजेंड के लिए लायबल था और अभी कितना देना है उसको, टेन थाउजेंड देना है। जो ये पांच पांच हजार है वो किसमें डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, वो श्योरिटी और को श्योरिटी जो कि ई है इनमें डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो इसको ढाई हजार देने पड़ेंगे और, और इसको भी ढाई हजार देने पड़ेंगे और, तो ई का टोटल अमाउंट कितना हो गया, ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड। लेकिन वो लायबल किसके लिए है, वो लायबल ट्वेल्व थाउजेंड के लिए है, तो वो ट्वेल्व थाउजेंड ही देगा, बाकी के फाइव हंड्रेड कौन देगा, बाकी के फाइव हंड्रेड श्योरिटी ही पे करेगा, ठीक है। बात को समझ में आई, इसको अच्छी तरह समझना पड़ेगा। अगर आपको समझना होगा ना तो इसको अच्छी तरह समझिए। यहाँ पे ए है जिसने तीस हजार रुपए लिए, किससे, बी से, और सी और डी ई हमारे यहाँ पे क्या है, श्योरिटी है, डी ई हमारे को श्योरिटी है जो कि लायबल है, सिर्फ पाँच हजार के लिए डी लायबल है और बारह हजार के लिए ई लायबल है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, जो डेट अमाउंट है वो तीनों में इक्वली बांटेंगे, डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, तो हमारा कितना कितना आ रहा है, टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड और टेन थाउजेंड आ रहा है। लेकिन डी यहाँ पे फाइव थाउजेंड के लिए लायबल था, लेकिन इसका अमाउंट कितना आ रहा है, टेन थाउजेंड आ रहा है, तो वो तो बोलेगा कि मैं पांच हजार रुपए ही दे सकता हूं, तो बाकी के five thousand, remaining five thousand किसमें डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, श्योरिटी और ई में, सी और ई में क्या हो जाएगा, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो फाइव थाउजेंड का आधा कितना होता है, टू थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड कौन देगा? श्योरिटी देगा, सी देगा मतलब, और टू थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड ई देगा। तो टोटल अमाउंट दोनों के क्या आते हैं? सी का ट्वेल्व थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड और ई का कितना आता है? ट्वेल्व थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड। लेकिन यहाँ पे ई लायबल कितने अमाउंट के लिए? ट्वेल्व थाउज़ेंड के लिए लायबल है, लेकिन अमाउंट कितना हो रहा है टोटल? ट्वेल्व थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड। तो वो भी बोलेगा कि नहीं भाई मैं तो बारह हजार रुपए ही दूँगा, तो वो बारह हजार रुपए दे देगा और बाकी का पाँच सौ रुपए कौन देगा? श्योरिटी देगा, जो कि कौन है हमारा? सी, जो कि मेन श्योरिटी था। क्या था ये? मेन श्योरिटी था। तो इस केस में श्योरिटी ही देगा बाकी के रिमेनिंग अमाउंट। ठीक है, यहाँ पे ई कितने देगा? बारह हजार रुपए देगा, और डी कितने देगा? फाइव थाउज़ेंड ही देगा, और सी कितने देगा? सी का यहाँ पे टोटल अमाउंट कितना आ जाएगा? टेन थाउज़ेंड तो उसको देना ही था, बाकी जो डी के हिस्से में पाँच हजार आ रहा था, पाँच हजार के लिए तो ये लायबल हो गया, पाँच हजार के लिए श्योरिटी ओ सी और ई क्या कर लेंगे? आपस में बांट लेंगे, तो ढाई हजार इसके हिस्से में आ गया, तो इसका total amount twelve thousand five hundred हो गया, और हमारा ई का भी कितना हो गया? टेन थाउज़ेंड तो पहले ही था, और जब डी का रिमेनिंग बांट लिया इन्होंने तो ढाई हजार ट्वेल्व थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड इसका भी हो गया। लेकिन ई कितने अमाउंट के लिए लायबल है? ई यहाँ पे, ई यहाँ पे कितने अमाउंट के लिए लायबल है? ई यहाँ पे हमारा ट्वेल्व थाउज़ेंड अमाउंट के लिए लायबल रहेगा, तो ट्वेल्व थाउज़ेंड के लिए लायबल रहेगा। तो इस केस में हम इससे सिर्फ बारह हजार रुपए ले सकते हैं, बाकी के जो पाँच सौ रुपए है वो कौन देगा? वो हमारा सी देगा। तो ये पाँच सौ रुपए हम इसके अमाउंट में जोड़ के थर्टीन थाउज़ेंड हमारा कौन देगा? सी देगा। ट्वेल्व थाउज़ेंड कौन देगा? हमारा ई देगा, और बाकी के फाइव थाउज़ेंड कौन देगा? हमारा डी देगा। तो इन तीनों को जोड़ने पे हमारा क्या आ जाता है? थर्टी थाउज़ेंड आ जाता है, जो कि ये तीनों परफॉर्म करेंगे जब ए क्या हो जाता है? डिफॉल्ट हो जाता है। तो, तो यहाँ पे आपको ये समझ में आ गया। अब हम इसको रीड आउट करते हैं, फिर आपको और क्लियरली से आ जाएगा। Liability of cosurety, liability of cosurety bound in different sum. क्या है? बाउंड है डिफरेंट सम से, ठीक है। The principle of equal contribution is however, सबसे पहले इक्वल कंट्रीब्यूशन करना है उनका, ठीक है। मैक्सिमम लिमिट फिक्स्ड है by surety to his liability, liability के लिए उनकी मैक्सिमम लिमिट फिक्स्ड है। यहाँ पे मैक्सिमम लिमिट फिक्स्ड थी ना, यहाँ पे डी की मैक्सिमम लिमिट कितनी थी? फाइव थाउज़ेंड, ई की कितनी थी? ट्वेल्व थाउज़ेंड, ये फिक्स थी, ठीक है। उसके बाद cosurety who are bound by different sum are liable to pay equally as far as limit of their respective obligation permit.
सबसे पहले हम क्या करेंगे, इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया था हमने, इसका टेन थाउजेंड, इसका भी टेन थाउजेंड, इसका भी टेन थाउजेंड, लेकिन ये बाउंड किसके लिए था, फाइव थाउजेंड के लिए, तो फाइव थाउजेंड देगा और बाकी के फाइव थाउजेंड किसमें डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, सी में और ई में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा इक्वली। तो इसका टोटल अमाउंट हो गया हमारा ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड, इसका भी ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड, लेकिन ई भी हमारा यहाँ पे बाउंड था सिर्फ बारह हजार रुपए के लिए, तो सिर्फ वो बारह हजार रुपए देगा, बाकी के पांच सौ रुपए वो सी देगा। और सी का अमाउंट टोटल हो गया था हमारा यहाँ पे कितना, सी का अमाउंट यहाँ पे हमारा थर्टीन थाउजेंड हो गया, और यहाँ पे ई का अमाउंट ट्वेंटी थाउजेंड हो गया, और डी का अमाउंट हमारा यहाँ पे फाइव थाउजेंड हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपका हमारा कॉन्सेप्ट हमने कंप्लीट कर लिया है आज का, राइट अगेंस्ट कोश्योरिटी। ठीक है, अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं, मैं और भी अच्छी तरह आपको समझा दूंगा। लेकिन मेरी आप सबसे गुजारिश है, जो बच्चे महंगी फीस अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, आप उन बच्चों को इस चैनल के बारे में बताइए। इस चैनल पे मैं इन्हीं बच्चों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट वीडियोस लाता रहता हूं, डालता रहता हूं, और CA INTER लेवल पे corporate law act, corporate law जो है सब्जेक्ट, वो आपका मैं कंप्लीट करवाऊंगा, कोई भी मिस नहीं करवाऊंगा। एमसीक्यू करेंगे, केस स्टडीज करेंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन करेंगे, हर एक क्वेश्चन मैं इस चैनल पे लाऊंगा। तो आप ज्यादा से ज्यादा इस चैनल को शेयर करें उन बच्चों तक जो अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, और सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के संग। Thank you.